हेलो फ्रेंड्स, आप सबको Nostalgia विद Pratiksha में स्वागत है। फ्रेंड्स, मैं आज आपको समर का खूबसूरत सा प्लांट sadabahar के बारे में बताऊंगी। इसको Vinca भी कहा जाता है, कहीं कहीं पे इसे नयनतारा भी बोलते हैं। एक बेहतरीन सा प्लांट है जिसे ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं होती है। फ्रेंड्स, अभी स्क्रीन में जो दिख रहा है ना, वो sadabahar का देसी वैरायटी है। देसी वैरायटी में जनरली इसके दो या तीन कलर आते हैं, जैसे कि light pink, pink and white. लेकिन इसके हाइब्रिड वेराइटीज़ में आपको बहुत सारे कलर्स का ऑप्शन मिल जाएगा। ये मेरे पास पिंक कलर का हाइब्रिड वेराइटी है जो कि लास्ट ईयर से सर्वाइव कर रहा है। देखिए कितने छोटे से पट में लगा हुआ है, लेकिन अभी इतने ढेरों सारे फ्लावर्स आते हैं और कितने प्यारे लगते हैं। देखिए, मुझे ये फ्लावर बहुत ही ब्राइट है, कलर बहुत ही ब्राइट लगता है और ये जो दिन भर खिलते रहते हैं ना, तो बहुत अच्छा लगता है देखने में। इसको ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, ये एक हार्डी प्लांट होता है और इसको ज़्यादा fertilizer भी ये डिमांड नहीं करता। इसका जो सॉइल मिक्सचर है, चलिए हम इसके मिट्टी के बारे में जानते हैं। जैसे कि सॉइल मिक्सचर है वही रेगुलर सॉइल मिक्सचर दीजिए, और सिक्सटी परसेंट सॉइल दीजिए, कंपोस्ट थर्टी परसेंट और सैंड टेन परसेंट। जैसे कि इस, इसका मिट्टी भी वेल ड्रेन्ड होना चाहिए, जैसे पानी डालें और पानी ड्रेन हो जाना चाहिए ठीक तरह से। पानी जमेगा तो फिर पौधा मर भी सकता है। अब चलिए इसके sunlight के बारे में जानते हैं। फ्रेंड्स, ये दिन भर का sunlight पसंद करता है। इसको आप जहाँ कहीं भी रखिए, ये ध्यान दीजिए कि इसको दिन भर का sunlight मिलना चाहिए। ये जितना लाइट पाएगा, sunlight पाएगा, वो उतने अच्छे से ब्लूमिंग करेगा और पौधे का ग्रोथ भी अच्छे से होगा। तो इसको आप ये कोशिश करिए कि दिन भर का sunlight पड़ना चाहिए। देखिए कितने अच्छे से मेरा ये वाला, ये वाला मैं इस साल लाई हूँ। देखिए कितने अच्छे से वन मंथ हुआ है बस। इसको एक छोटा सा सैपलिंग लाई थी, तब देखिए कितना बड़ा हो गया और कितने सारे फ्लावर्स खिले हैं इसमें। तो और अब इसके वाटरिंग, वाटरिंग के बारे में हम लोग जानते हैं। इसको बार-बार पानी मत दीजिए। जब पानी, जब मिट्टी का ऊपर का भाग सूख जाए तभी पानी दीजिए। बार-बार पानी दे, देंगे तो फिर इसमें फंगल इन्फेक्शन हो जाएगा और पौधा सूखने लगेगा, फिर वो मर भी सकता है। फ्रेंड्स, अभी इसका प्रोपागेशन के बारे में जानते हैं। देखिए, ये कटिंग से भी ग्रो किया जा सकता है। ये एक ब्रांच टूट गया था, मैंने इसे यहाँ पे लगा लिया था। देखिए कितने अच्छे से लग गया है और अभी फ्लावर भी आया है।
और इसके सीड पॉट होता है, जैसे कि फ्लावर्स फूल जब सूख जाता है, फूल सूखने के बाद वहीं से सीड पॉट निकलता है और सीड पॉट के अंदर ही सीड होता है। तो कभी-कभी ये होता है कि ये सीड पॉट वही पौधे से ही वो सूख कर अपने आप ज़मीन पे गिर जाता है और इधर उधर नया प्लांट बन जाता है, उगने लगता है। अगर आप सीड कलेक्ट करना चाहें तो ये सीड पर जब सूख जाए तब आप इसे कलेक्ट कर सकते हैं और सीड से भी ये प्लांट को ग्रो किया जा सकता है। ये मेरा जो प्लांट है ये अपने आप ही ज़मीन पर ऐसे उठा था। देखिए मैंने इसे छोटे से गमले में लगा दिया है। ये भी दो तीन दिन हुआ इसे लगाते हुए। ये भी कुछ दिनों के बाद खिलने लगेगा। फ्रेंड्स, ये नर्सरी में बहुत इजीली अवेलेबल होता है, बीस से पच्चीस रुपये में मिल जाता है और बहुत सारे कलर्स में मिल जाता है। तो आपके, आप अगर इसे ख़रीदना चाहें तो आपके लोकल नर्सरी जा सकते हैं और इसके बहुत सारे कलर्स ला के आप लगा सकते हैं। अपने गार्डन को बहुत ही कलरफुल बना सकते हैं। देखिए कितने कलरफुल है। तो फिर आप फ्रेंड्स, जो भी sadabahar प्लांट्स अभी तक आपने बगीचे में ऐड नहीं किए हैं इस समर बगीचे में, तो मेरा ये रिक्वेस्ट रहेगा कि आप ये प्लांट्स ज़रूर लाएँ और अपने बगीचे में इसे ऐड करिए। फ्रेंड्स, आशा करती हूँ ये वाला वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो please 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 like and subscribe my channel. अब आज के लिए इतना ही। फ्रेंड्स, आप गार्डनिंग करते रहिए और स्वस्थ रहिए। बाय।